फिर से स्वागत करता हूं आपका बिहार बोर्ड का ऑफिशियल चैनल में। जी हां दोस्तों, यानी आज हम लोग कवर करेंगे पॉलिटिकल साइंस के मॉडल पेपर जो आपके बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए महत्वपूर्ण होंगे। इस मॉडल पेपर को कई अनुभवी शिक्षकों द्वारा तैयार किया गया है, जिसे कई सालों का पढ़ाने का एक्सपीरियंस है, जो अपने एक्सपीरियंस से इस मॉडल पेपर को तैयार किया गया है। इसमें सारे एनसीईआरटी क्वेश्चन को ही सिलेक्ट किया गया है, क्योंकि बोर्ड में सारे एनसीईआरटी क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। तो इस इस पीडीएफ को अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें, आपको हम बताएंगे कि इसको कैसे प्राप्त करना है। तो गाइज मैं वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए गाइज हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो आप ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है इसमें कि भारत में निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से राइट ऑप्शन को चूज करना है। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी 1950 में भारत में निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है इसमें। तो यहाँ आपका यहाँ देखिए इसमें क्या कह रहा है कि भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे। इसमें से आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से राइट ऑप्शन को आपको चूज करना है। तो यहाँ देखिए चार ऑप्शन क्या है कि के एम मुंशी दिया हुआ है, दूसरा में सरदार वल्लभ भाई पटेल दिया, अबुल कलाम आजाद दिया हुआ है, सुचेता कृपलानी दिया हुआ है। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number ग इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अबुल कलाम आजाद। ठीक है, दो नंबर का आपका will be the right answer option number क्या हो जाएगा, यानी सी नंबर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि भारत में तृतीय आम चुनाव कब हुआ था। तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number क्या हो जाएगा, यानी ख इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ बासठ में भारत में तृतीय आम चुनाव हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि भारत का उनतीसवां राज्य कौन है। तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number घ इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि तेलंगाना को उनतीसवां राज्य यानी बनाया गया था। ठीक है, तो अभी क्योंकि अभी तो उनतीसवां राज्य है नहीं, अभी एक्चुअली अट्ठाईस राज्य है, जिसमें से एक मतलब राज्य को छांट करके केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है, जिसे जम्मू कश्मीर और लद्दाख है। तो ये अभी अभी कुल अभी जो है केंद्र शासित केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या अभी कितना है, नौ है, और राज्यों की संख्या जो है अभी अट्ठाईस है। ठीक है, तो ये आप करंट में ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कि क्या कह रहा है इसमें, किसने द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो पांच का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, मोहम्मद अली जिन्ना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का कार्यक्रम को विशेष स्थान दिया गया है। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन दिया हुआ, छह का जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ पचासी तक। ठीक है, इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा क्या करेगा, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि 1980 में भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया है। तो यहाँ क्या कह रहा है कि भारत में सहकारी दूध उत्पादन का आंदोलन कहाँ शुरू हुआ था? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो आठ का जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी गुजरात में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, आप क्या कह रहा है कि अब किस भाषा के आधार पर उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था? इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी तेलुगु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके इस स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा, पूर्वोत्तर भारत के सात बहनों में कौन सा राज्य शामिल नहीं है? इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, दस का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी पंजाब। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कि प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने किस समझौते पर हस्ताक्षर किया था? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा आपका C will be the right answer हो जाएगा, यानी ताशकंद समझौता पर। ठीक है, भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था जो मतलब ताशकंद समझौता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। ये जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा, भारत की विदेशी नीति का निर्माता किन्हें माना जाता है? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी पंडित नेहरू जी को, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को यानी भारत का विदेश निर्माता के नाम से जाना जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा, भारत में दूसरा सफल परमाणु परीक्षण कब किया? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट ऑप्शन आप चूज करना है। तेरह का जो आपका जो राइट ऑप्शन चूज राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ अंठानवे भारत में दूसरा सफल परमाणु परीक्षण किया गया था। तो इसमें से आप देखिए फिर एक हम आप यहाँ देखिए इंग्लिश मीडियम के लिए भी आपके लिए बहुत ही अवेलेबल है, क्योंकि when was second successful nuclear test in India. तो यहाँ देखिएगा ध्यान से, इसको इंग्लिश में भी दिया हुआ है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं, बांग्लादेश का उदय कब हुआ था? तो बांग्लादेश का यानी उदय कब हुआ था, इसमें से आपको यानी चूज करना है। चौदह का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश में का उदय हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखेगा इस क्वेश्चन को, किस देश ने उन्नीस सौ बासठ में भारत पर आक्रमण कर पंचशील संधि का उल्लंघन किया था? इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number ख इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी चीन ने यानी उन्नीस सौ बासठ में भारत पर आक्रमण कर दिया था, जिसमें से वो पंचशील समझौता का उल्लंघन किया था। इससे पहले उन्नीस सौ बावन में पंचशील समझौता का मतलब ये पंचशील समझौता हुआ था जिसका उल्लंघन चीन ने किया था। ठीक है, इसका राइट आंसर ख हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग फिर।
पोखरण का परमाणु परीक्षण भारत के किस राज्य में हुआ था? तो देखिए इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number C हो जाएगा, क्योंकि पोखरण में परमाणु परीक्षण यानी राजस्थान में किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि 1972 में भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सा समझौता हुआ था? शिमला समझौता हुआ था। भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सा समझौता हुआ, यानी शिमला समझौता हुआ था 1972 में। Will be the right answer option number क इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि उन्नीस सौ उनसाठ में स्वतंत्र पार्टी किसने बनाई थी? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर आपको चूज करना है। तो 18 का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सी राजगोपालचारी स्वतंत्र पार्टी बनाया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है इसमें कि 1977 के आम चुनाव में विजय पार्टी का नाम लिखा है। 1977 में जो पार्टी विजय हुई थी उसका नाम आपको बताना है। इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है। उन्नीस का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number यानी बीस का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी जनता पार्टी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, तारी विरोधी आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? इसमें से चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है। ठीक है, इसमें से राइट ऑप्शन चूज करना है। तो बीस का जो बीस का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा, यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी आंध्र प्रदेश में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, मेधा पाटकर के नाम से किस आंदोलन से जुड़ा हुआ है? नर्मदा बचाओ आंदोलन से, चिपको आंदोलन से, तारी विरोधी आंदोलन से, टेहरी आंदोलन से। तो 21 का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number A हो जाएगा, क्योंकि नर्मदा बचाओ आंदोलन से मेधा पाटकर संबंधित था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। फरक्का समझौता का संबंध इनमें से किससे है? तो ये चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। तो फरक्का समझौता तो जो है वो भारत और बांग्लादेश के बीच है, तो ये है आपका यानी option number C will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसका चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। तो तेईस का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सतलज पर है। ठीक है, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है, यानी सतलज पर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि नेहरू के निधन के बाद उनका राजनीतिक उत्तराधिकारी कौन बना? तो ठीक है, आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है। 24 का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number बीस का राइट आंसर हो जाएगा, यानी Lal Bahadur Shastri will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कि सीटों और सेंटों जैसे संगठनों का संस्थापक कौन सा देश था?
तो ये चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। ट्वेंटी फाइव का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, अमेरिका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है। इसमें से इनमें से कौन सा एक गुटनिरपेक्ष आंदोलन के जनक नहीं थे? इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अराफत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। दो ध्रुवीय विश्व में पूर्वीय गठन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसमें से चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है। ट्वेंटी सेवन का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, श्वेत संघ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। शीत युद्ध का प्रारंभ कब हुआ था? तो इसमें से चार ऑप्शन आपका दिया हुआ है, उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस। तो शीत युद्ध जो हुआ था ट्वेंटी एट का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, उन्नीस सौ चौवालीस में। चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप कि संयुक्त राज्य अमेरिका में कुल कितने राज्य है, तो इसमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी फिफ्टी राज्य है जिसमें संयुक्त राज्य में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखेंगे। ट्वेंटी नाइन का तो करेक्ट आंसर आपका डी निकल गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। ब्रेजनेव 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 किस देश के राष्ट्रपति थे? यानी थे वो, अभी था नहीं है, थे, ठीक है। थर्टी का जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी श्वेत संघ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इसका। अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना कब हुआ? अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना कब हुआ? इसका आपको राइट आंसर देना है, ठीक है। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ उनसाठ। तो आपको इसको राइट आंसर आपको कमेंट सेक्शन में इसका जवाब देना है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, इनमें से कौन सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा थर्टी टू का आपका राइट आंसर हो जाएगा, will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इटली में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्या कह रहा है इसमें, सार्क के सबसे बड़े देश का नाम बताइए। तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, पाकिस्तान, श्रीलंका, भारत, बांग्लादेश। तो सार्क का सबसे बड़ा देश है तो कौन सा है, यानी थर्टी थ्री का आपका right answer will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा आपका बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ठीक है श्रीलंका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। संयुक्त राज्य क्या कह रहा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका पर आतंकवादी द्वारा आक्रमण कब किया गया था? संयुक्त राज्य अमेरिका पर आतंकवादियों द्वारा आक्रमण कब किया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी फोर का आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी दो हज़ार एक में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। पहला खाड़ी युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? पहला पहला खाड़ी युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? थर्टी फाइव का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number D will be the right answer हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ नब्बे में।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। क्या कह रहा है, भारत ने श्रीलंका में अपनी शांति सेना कब भेजी गई? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, थर्टी सिक्स का आपका राइट आंसर हो जाएगा, will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ सतासी में भारत में भारत ने श्रीलंका पर शांति सेना भेजी गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। तो देखिए क्या कह रहा है कि सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो सुरक्षा परिषद में यानी अस्थायी और अस्थायी होता है, ठीक है। अस्थायी में आपका फाइव होता है और प्लस अस्थायी में दस होता है, तो कुल मिलाकर के आपका फिफ्टीन होता है, ठीक है। तो इसमें राइट जो आंसर हो जाएगा तो आपका फिफ्टीन होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर घ इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। निम्नलिखित में से कौन सी संधि अस्त्र नियंत्रण संधि थी? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी टू का, थर्टी एट का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, यानी will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। वीडियो बहुत लॉन्ग हो रहा है, हम इसलिए बहुत जल्दी इसको कम कर, ये कर, एंड कर देंगे, ठीक है। क्या कह रहा है कि कितने देशों द्वारा जैविक हथियार समझौते यानी बी डब्ल्यू सी पर हस्ताक्षर किया गया किए गए। तो ये देखिए थर्टी नाइन का आपका राइट आंसर हो जाएगा, will be the right answer option number क्या हो जाएगा, यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा, यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी वन वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं, यही लास्ट और इन क्वेश्चन को हम लोग कवर कर लेते हैं और नहीं मतलब इसकी इसके बाद हम लोग वीडियो को एंड कर देंगे, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि वैश्वीकरण का सामान्य अर्थ क्या है? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें राइट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो फोर्टी का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी एकीकरण। तो गाइस वीडियो लॉन्ग हो रहा था इसीलिए वीडियो को यहीं तक एंड कर रहा हूँ, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। अगर इस चैनल के माध्यम से अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए जय यहीं तक एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।